दोस्तों, अगर आप भी लोन लेने कहीं जाते हैं तो आपके मन में एक सवाल ज़रूर होता है कि आखिर हम कैसे पता करें कि हमारा मंथली emi कितना बैठेगा, यानी कितने साल का हम emi बनाएं कि हमारा मंथली emi कम से कम बैठे। तो आज की इस वीडियो में बहुत ही सिंपल तरीका बताने वाला हूं, जिससे घर बैठे-बैठे अपने मोबाइल से, लैपटॉप से, कंप्यूटर से पता कर सकते हैं अपने हिसाब से कि हमें अपना emi कितना बनाना है, कितना महीने का करें, यानी पूरा डिटेल आपको पता चल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को जान लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि emi होता क्या है। तो आपको पता होगा कि जब भी आप लोन लेते हैं तो आपको एक emi बनाना होता है कि हमें इतने महीने में emi पे करना है, यानी इतने महीने में हमें लोन का पूरा पैसा पे करना है और मंथली हम इतना पैसा देंगे। तो ये आपको डिसाइड करता है बैंक में लोन लेते हैं वहाँ से। लेकिन अब आप भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि हम कितने महीने का बनाएंगे कि हमें कितना मंथली लोन देना पड़ेगा, यानी emi का पैसा देना पड़ेगा। तो इसके लिए दोस्तों इस वेबसाइट पे आना है। इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा ताकि आपको आसानी हो। वैसे बहुत सारे personal loan emi calculator हैं, लेकिन मुझे ये वाला बैंक ऑफ बड़ौदा का बहुत ही सिंपल लगा, बहुत ही यूज टू लगा, बहुत ही आसान लगा, इसलिए इसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए लोन अमाउंट, आप कितने का लोन ले रहे हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे आप ज़्यादा कम कर सकते हैं, तो जैसे मान लीजिए मुझे दस हज़ार का लोन चाहिए। जी हाँ दोस्तों, दस हज़ार का लोन चाहिए तो आप दस हज़ार पे कर लीजिए। उसके बाद आप पूछिए बैंक से कि आप कितना इंटरेस्ट रेट ले रहे हैं। तो बैंक बोलेगा कि भैया मैं तो पाँच परसेंट ले रहा हूँ, दस परसेंट ले रहा हूँ। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे करता हूँ पाँच, नहीं मैं करता हूँ यहाँ पे दस पॉइंट पंद्रह परसेंट इंटरेस्ट रेट। अब आप सोचिए कि आपको लोन का पैसा कितने महीने में देना है, और मैं यहाँ पे देख सकते हैं मंथली अमाउंट यहाँ पे निकल जाएगा कि महीने में आपको कितना देना पड़ेगा। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे जैसे मान लीजिए देख लीजिए कि मुझे बीस महीने में देना है, तो आप देखिए कि मुझे पाँच सौ रुपये देना पड़ेगा, पाँच सौ छियालीस रुपये महीने में। तो आप चाहे तो इसे और बढ़ा सकते हैं तो आपका अमाउंट कम हो जाएगा, आप चाहे तो इसे कम कर सकते हैं। यानी घर बैठे बैठे ही पता कर सकते हैं कि मैं कितने महीने में दूंगा तो मुझे मंथली कितना पैसा देना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत ही क्रिटिकल होता है। हमारे सामने प्रॉब्लम आता है कि आखिर हम कैसे कैलकुलेट करें, कैसे पता करें कि हमें कम से कम पैसा भी देना पड़े मंथली में, कम से कम पैसा महीने में देना पड़े और हमारा emi लंबा भी ना हो। तो इसी तरीके से आप भी पता कर सकते हैं, बड़ा ही आसान है। जितने का लोन चाहिए उतना अमाउंट सेट कीजिए, इंटरेस्ट रेट क्या ले रहा है बैंक यहाँ पे सेट कीजिए, और उसके बाद कितने महीने में आपको देना है यहाँ पे निकल के आ जाएगा कि महीने में आपको इतना पैसा देना पड़ेगा। तो बहुत ही सिंपल तरीका था, लेकिन बहुत से लोगों को अभी तक नहीं पता। तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।